Hello friends, myself dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeenHospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं, अगर आपकी एक तरफ की ट्यूब निकाल गई है, यानी कि साल्पिंजेक्टमी हो गई है, किसी कारणवश आपकी एक तरफ की ट्यूब एब्सेंट है या आपकी एक तरफ की ट्यूब ब्लॉक है, तो क्या आपको प्रेगनेंसी हो सकती है? जी हाँ, हो सकती है, क्योंकि हमारा जो बच्चेदानी का स्ट्रक्चर है उसमें बच्चेदानी उसके दोनों तरफ दो ट्यूब्स होती हैं। तो अगर आपकी एक तरफ की ट्यूब नहीं है या ब्लॉक है या वर्किंग नहीं है, तो डेफिनेटली आपकी एक तरफ की ट्यूब वर्किंग है और खुली है, तो आपका इस ट्यूब से भी प्रेगनेंसी आराम से हो सकता है। लेकिन एक प्रॉब्लम हो सकता है छोटा सा कि ओवरी हमारे दो होती हैं और जब अंडा बनता है तो ऑल्टरनेट बनता है, यानी कि एक महीने में अगर राइट ओवरी में अंडा बनता है तो उसके अगले महीने लेफ़्ट ओवरी में अंडा बनेगा। और अगर आपकी लेफ़्ट ओवरी में अंडा बन रहा है और आपकी लेफ़्ट ट्यूब ब्लॉक है तो उस अंडे को मूव करके लेफ़्ट से राइट में आना पड़ेगा और फिर उस ट्यूब के थ्रू वो बच्चेदानी में पहुंच पाएगा। तो ये रास्ता थोड़ा लंबा हो जाता है, तो कई बार अंडा बच-, अ, ट्यूब तक पहुंच पाता है और कई बार नहीं पहुंच पाता है। तो प्रेगनेंसी होने में आपको डिले हो सकता है या हो सकता है कि उस पर्टिकुलर महीने में आपको प्रेगनेंसी ना हो। लेकिन डेफिनेटली जब आपकी राइट ट्यूब खुली है और राइट ट्यूब और राइट ओवरी के अंदर ही अंडा बना है तो डेफिनेटली वो नॉर्मल मैकेनिज्म है। जब भी अंडा फूटता है तो ट्यूब के जो, अ, फिम्ब्रिया होते हैं वो अंडे को कैप्चर कर लेते हैं और ट्यूब के अंदर ले लेते हैं और, और वो आगे बच्चा लगने का प्रोसीजर आगे शुरू होता है। तो इसलिए अगर किसी कारणवश आपके एक ट्यूब ब्लॉक है, एब्सेंट है या फंक्शनल नहीं है, या किसी कारणवश सर्जरी के दौरान उसे हटा दिया गया है और आपकी एक ट्यूब बिल्कुल सही है, वर्किंग है, फंक्शनल है, तो आपको डेफिनेटली प्रेगनेंसी हो सकती है। इसमें कोई भी इशू नहीं है। आपको एक ट्यूब वर्किंग होने पर, खुली होने पर आईवीएफ की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आपकी उम्र ज़्यादा है या आप, अ, बहुत साल से ट्राई कर रहे हैं कि एक दो साल से आप ट्राई कर रहे हैं और उसके बाद में भी आपको प्रेगनेंसी नहीं हो रही है, या सीमेन के में स्पर्म्स का काउंट कम है, या और कोई ऐसा कारण है जिसकी वजह से प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है, तो डेफिनेटली आप, अ, टेस्ट ट्यूब बेबी के लिए या आईवीएफ एक्सपर्ट से आप मिल सकती हैं और आईवीएफ करवा सकती हैं। और अगर आपका जो ट्यूब है अगर एक्टोपिक प्रेगनेंसी के कारण निकाला गया है तो आपको अगली प्रेगनेंसी में थोड़ा अवेयर रहना चाहिए कि दूसरी ट्यूब में भी हो सकता है अंदरूनी कोई बीमारी हो, अंदर से ट्यूब थोड़ी बहुत चिपकी हुई हो, जिसमें क्या होता है कि स्पर्म्स तो पास हो जाते हैं बट अंडे का साइज़ बड़ा होने के कारण अगर ट्यूब के अंदर हल्के ब्लॉकेज हैं तो ये अंडा पास नहीं हो पाता है, तो एक्टोपिक होने की चांसेस बढ़ जाते हैं। यानी कि नॉर्मल अगर आपको प्रेगनेंसी होती है तो पाँच परसेंट के आसपास चांसेस होते हैं एक्टोपिक प्रेगनेंसी होने के। लेकिन अगर आपको एक ट्यूब के अंदर एक्टोपिक प्रेगनेंसी हुई है तो दूसरी ट्यूब में एक्टोपिक होने के चांसेस डबल हो जाते हैं, यानी कि दस से पच्चीस परसेंट तक चांसेस हो सकते हैं। तो जब भी आप प्रेगनेंसी प्लान करें और आपको पहले हिस्ट्री एक्टोपिक प्रेगनेंसी की और एक्टोपिक प्रेगनेंसी के कारण ही आपकी एक ट्यूब हटाई गई है, तो डेफिनेटली दूसरी ट्यूब में भी प्रेगनेंसी हो सकती है। तो जैसे ही प्रेगनेंसी आपका टेस्ट पॉजिटिव आता है, आप तुरंत डॉक्टर की सलाह लें, अपना सोनोग्राफी करवाएं, चेकअप करवाएं और कंफर्म करें कि आपका बच्चा बच्चेदानी के अंदर ही लगा है, एक्टॉपिक प्रेगनेंसी नहीं है। क्योंकि अगर शुरुआती अवस्था में आपको पता चल जाता है कि एक्टॉपिक प्रेगनेंसी है तो आप मेडिकल ट्रीटमेंट भी ले सकती हैं, आपको ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और भी कोई कारण हो कि टीबी के कारण अगर आपकी ट्यूब ब्लॉक है या टीबी के कारण ट्यूब हटाई गई है, तो जनरली बाईलेटरल यानी कि दोनों तरफ की ट्यूब्स ही ब्लॉक होती हैं, तो उसमें भी एक्टॉपिक प्रेगनेंसी के चांसेस बढ़ जाते हैं। और कई बार ट्यूब ब्लॉक होने के कारण उसमें पानी भर जाता है जो बच्चे का अबॉर्शन का कारण भी बन जाता है, तो उस समय में हमें वो दूसरी ट्यूब भी हटानी पड़ सकती है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो डॉक्टर आपको इवेल्युएट करके बताते हैं कि आपकी पर्टिकुलर बीमारी क्या है और उसका एग्जैक्टली क्या इलाज होना चाहिए। लेकिन ये एक मिथ है कि एक ट्यूब हटा दी गई है तो दूसरी ट्यूब अगर सही है तो प्रेगनेंसी नहीं होगी, ये बिल्कुल मिथ है, इस पर विश्वास नहीं करना चाहिए। एक ट्यूब अगर आपकी सही है तो डेफिनेटली आपको उससे प्रेगनेंसी, नॉर्मल प्रेगनेंसी हो सकती है। अगर इसके अलावा आपका कोई भी सवाल है जिसका जवाब इस वीडियो में कवर नहीं हुआ है तो आप डेफिनेटली हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं, हमारी टीम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेगी। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।